किसी भी चीज से डरना एक सवाभाविक अनुभूती है लेकिन उसे अपनी जिन्दगी में हमेशा के लिए जगह देना घवराहट और मानसिक तनाव को जनाम देता है जी हाँ आज के समय में अगर देखा जाए तो हर कोई घवराहट और किसी ने किसी चिंता से ग्रिष्ट है ऐसे में उन्हें कुछ ट्रीटमेंट की आउशकता है लेकिन आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं भारतिय टीम के तेज गेंदबाज मुहमाज समी की पतनी हसीन जहां के बारे में दरसल पिछले कुछ दिनों से मुहमाज समी और उनकी पतनी हसीन जहां के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है जिसको लेकर दोनों में ही घबराहट और डिप्रेशन जैसी समस्या होने की असंका देखी जा सकती है आपकी जानकारी के लिए बता दे की साथ मार्च को मुहमद समी और उनकी पतनी हसीन जहां की जिन्दगी में उठा भूँचाल अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहा है दरअसल पतनी हसीन जहां ने अपनी पती के ऊपर गंभीर से गंभीर आरोप लगाए हैं और ये आरोप कुछ इस तरह हैं जो किसी भी इनसान की जिन्दगी को बरबाद करने के लिए काफी हैं आपको बता दे कि हसीन ने समी के खिलाफ घरेलू हिंसा का केस किया और बदले में समी से हर महीने 10 लाख रुपे की मांग की इस मामले में 17 अपरेल को मुहम्मद समी को कोलकाता पुलिस ने पूंचताज के लिए बुलाया इस दोरान समी आईपियल में अपनी टीम दिली डे डेविल्स के लिए मेच खिल रहे थे इसी के साथ ही आपको बताते चलें कि पतनी हसीन जहां ने मुहम्मद समी पर घरेलू हिंसा अवेद संबंद मैच फिक्सिंग और पडोसी मुल्क की लड़की से पेसे लेने जैसे संगीन आरोप लगाए थे खेर बाद में वो मैच फि झाल